हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दो हज़ार बाईस में रिलीज हुई badhaai do movie को एक्सप्लेन करने वाला हूं। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है। मूवी एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा के ग्रे कर दे ताकि आप हमारे चैनल से जुड़ सके और हमारी आने वाली वीडियोस को देख सकें। अब बिना टाइम वेस्ट किए हम मूवी को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में ही हम देखते हैं एक बहुत बड़े परिवार को, जिसमें सारे एक साथ बैठ के किसी लड़के की शादी के बारे में बात कर रहे होते हैं। जिस लड़के के बारे में वो बात कर रहे थे उसका नाम श्रद्दुल होता है और उसकी उम्र दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही थी, इसीलिए परिवार वाले उसकी शादी कराना चाहते थे और चाहते थे कि उसकी शादी बस कैसे ना कैसे करके हो जाए। अब हम श्रद्दुल को देखते हैं जो कि पेशे से एक पुलिस इंस्पेक्टर होता है, लेकिन उसकी पोस्टिंग महिला थाना में हो रखी थी, जिस बात से वो बहुत ज्यादा परेशान होता है क्योंकि उसे दिन भर महिलाओं के बीच में ही रहना पड़ता था। श्रद्दुल अपने सीनियर ऑफिसर से अपने ट्रांसफर कराने की बात करता है, लेकिन वो उसे साफ साफ मना कर देती है। श्रद्दुल ने अपने परिवार वालों को एक लड़की की फोटो भेजी थी जो कि धर्म से मुस्लिम थी। श्रद्दुल शादी नहीं करना चाहता था, इसलिए उसने अपने साथ काम करने वाली एक मुस्लिम लेडीज की फोटो भेज दी थी ताकि घर वाले शादी के लिए मना कर दें। लेकिन घर वाले तो यही चाहते थे कि बस उसकी शादी हो जाए, तो उसके घर वाले धर्म को साइड करके शादी करने के लिए मान जाते हैं। श्रद्दुल को शादी नहीं करनी थी, इसलिए वो कह देता है कि अब लड़की की तो शादी हो चुकी है, तो अब वो किसी और के साथ चली गई है, और ऐसे ही बहानेबाजी करके वो शादी की बात टाल देता है। और इसके बाद अब हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम सुमन होता है और वो एक डेटिंग ऐप पर किसी मादा की तलाश में भटक रही होती है क्योंकि उसे नर नहीं बल्कि मादाएं पसंद थी। तभी उसे राजू नाम की लड़की का मैसेज आता है तो उससे वो आराम से बातें स्टार्ट करने लग जाती है। सुमन एक स्कूल में फिजिकल एजुकेशन की टीचर थी और उसकी उम्र भी धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी, तो उसकी माँ भी उसकी शादी के लिए काफी परेशान थी। लेकिन सुमन की इच्छाएं और उसकी जरूरतें उसकी माँ की उम्मीदों से बिल्कुल ही अलग थी, जो कि किसी मर्द से तो पूरी नहीं हो सकती थी, इसीलिए वो शादी के नाम पे तो दूर ही भागती रहती थी। सुमन की उसकी माँ से तो ज्यादा नहीं बनती थी, लेकिन उसके पापा उसके साथ दोस्त की तरह ही रहते थे और सुमन उनसे हर बात शेयर करती थी और उसकी ये बात किसी को भी नहीं पता थी कि उसे लड़के नहीं बल्कि लड़कियां पसंद है। सुमन जिस राजू नाम की लड़की से बात किया करती थी उससे मिलने के लिए उसने सोच लिया था। तब वो रेस्टोरेंट में उसका इंतजार कर रही होती है। तभी उसके पास एक लड़का आता है और उससे कहता है कि मैं ही राजू हूँ। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस लड़के ने अपनी फेक I D बनाकर लड़की से बात कर रहा था और उसी I D से वो सुमन से बतियाते रहता था। ये बात सुनते ही सुमन वहाँ से निकल जाती है, लेकिन वो लड़का उसका पीछा करना शुरू कर देता है। एक दिन लड़का सुमन की पापा की दुकान तक आ जाता है और उससे कहता है कि मेरे साथ करो वरना मैं सभी को बता दूंगा कि तुम्हारी सच्चाई क्या है। सुमन उस लड़के से परेशान होकर उसकी कंप्लेंट लिखवाने के लिए महिला थाना घर में जाती है। तभी वहाँ पर उसे श्रद्दुल मिलता है। सुमन अपनी शिकायत लिखवा देती है। तभी श्रद्दुल उस लड़के को धर दबोचता है और उसकी सुताई करके उसकी सारी आवारागर्दी निकाल देता है। हम देखते हैं कि अब श्रद्दुल ही सुमन का पीछा करने लग जाता है। अब जहाँ भी सुमन जाती थी वहीं पर श्रद्दुल पहुंच जाता था।
सुमन उससे परेशान होकर उससे पूछ ही लेती है कि वो उसका पीछा क्यों कर रहा है। श्रद्दुल उसे एक पार्क में ले जाता है और उससे कहता है कि आप हमारे ही कास्ट की हैं तो हमें शादी कर लेनी चाहिए। सुमन उसे साफ साफ मना कर देती है और उसे कहती है कि मुझे तुम्हारे में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। श्रद्दुल उससे कहता है कि मैं जानता हूँ कि आपका इंटरेस्ट लड़कों में नहीं बल्कि लड़कियों में है, लेकिन मेरा इंटरेस्ट पूरा लड़कों में ही है। यहाँ हमें पता चलता है कि श्रद्दुल को लड़के पसंद होते हैं और सुमन को भी वही पसंद था जो वो खुद है। श्रद्दुल उसके सामने ये ऑफर रखता है कि हम दोनों शादी कर लेंगे, फिर हम चाहे तो किसी के साथ भी अपनी मर्जी से प्यार के फूल खिला सकते हैं। सुमन को श्रद्दुल की बात काफी ज्यादा सही लगती है और उन दोनों की कास्ट भी सेम थी, तो दोनों के परिवार वाले शादी के लिए मान जाते हैं और फिर खुशी खुशी दोनों की शादी हो जाती है। शादी हो जाने के बाद अब दोनों ही लोग हनीमून के लिए जाते हैं, लेकिन उनकी शादी तो बस एक समझौता थी, इसलिए वो दोनों ही अलग अलग रूम में रहते हैं। श्रद्दुल का कबीर नाम का एक बॉयफ्रेंड था जो वहीं पर आ जाता है। फिर श्रद्दुल और कबीर एक दूसरे पर प्यार की बारिश करने लग जाते हैं। वहीं पर सुमन की कोई भी गर्लफ्रेंड नहीं बनी हुई होती है, तो वो वहां पर आराम से घूमकर एंजॉय करने लग रही होती है। कुछ समय बीतने के बाद दोनों ही लोग अपने हनीमून से वापस आ जाते हैं और एक रूम लेकर रहने लग जाते हैं। सुमन के पिता की तबीयत ठीक नहीं चल रही थी, तो वो सुमन को सैंपल देकर स्टूल टेस्ट कराने के लिए भेज देते हैं। सुमन टेस्ट कराने के लिए जब हॉस्पिटल में जाती है तो वहां उसे रिमझिम नाम की एक लड़की मिलती है, जिसे देखते ही सुमन उसकी खूबसूरती में खोसी जाती है और ऐसा लग रहा होता है कि उसे पहली नजर में ही प्यार हो गया हो। सुमन को रिमझिम काफी ज्यादा पसंद आ गई थी, तो वो दोबारा से टेस्ट कराने के बहाने हॉस्पिटल में जाती है और रिमझिम से टेस्ट करने को कहती है। अच्छी बात ये थी कि रिमझिम भी सुमन के जैसी ही थी, यानी कि उसे भी लड़कियों में ही इंटरेस्ट था, तो वो समझ गई थी कि सुमन उसे पसंद करती है, तो वो उसे डेट पर जाने के लिए कहती है। रिमझिम कहती है कि उसने अपने घर वालों को अपनी सच्चाई बताई थी और तब से उसके घर वालों ने उससे बात करना ही बंद कर दिया। शायद इसीलिए सुमन ने भी कभी भी अपनी पसंद को अपने घर वालों से नहीं बताया था, क्योंकि उसे यकीन था कि उसके घर वाले भी कुछ इसी तरीके से रिएक्ट करेंगे। अब हम देखते हैं कि श्रद्दुल से एक सीनियर ऑफिसर मिलते हैं जो कि कहते हैं कि तुम्हारी अब शादी हो गई है, इसीलिए मैंने बात करके तुम्हें पुलिस कॉलोनी में एक घर दिला दिया है। श्रद्दुल को ये जानकर बिल्कुल भी खुशी नहीं होती है, क्योंकि वहाँ पर सभी पुलिस वाले रहते थे, क्योंकि उसकी शादी की सच्चाई का भांडा फूट सकता था। लेकिन सभी के सामने उस सच्चाई को सच्चाई बनाए रखने के लिए वो सुमन के साथ उस घर में शिफ्ट हो ही जाता है। श्रद्दुल और सुमन एक रूममेट की तरह घर में रहते थे और दोनों ने ही अपना अपना काम बांट लिया था। हम देखते हैं कि सुमन और रिमझिम एक दूसरे के काफी करीब आने लग गए थे और सुमन फिर रिमझिम को अपने घर पर ही ले आती है ताकि उनके बीच जो थोड़ी बहुत दूरियां हैं वो भी खत्म हो जाए और वो दोनों एक दूसरे की गहराइयों में डूब सके। अगले दिन श्रद्दुल जब रिमझिम को अपने घर में देखता है तो उसके तो होश ही उड़ जाते हैं, क्योंकि वो एक पुलिस कॉलोनी में रहते हैं और ये बातें अगर किसी को बाहर पता चल गई तो उनकी बातें निकलना स्टार्ट हो सकती हैं। तभी उस वक्त वहाँ पर सिर्फ सीनियर ऑफिसर की वाइफ ही आ जाती है और तब वो रिमझिम को देख लेती है। श्रद्दुल को समझ नहीं आ रहा होता है कि वो मैडम को क्या बोले, तो वो कह देता है कि रिमझिम सुमन की कजन सिस्टर है। अब श्रद्दुल ने तो रिमझिम को सुमन की कजन सिस्टर बना दिया था, इस बात का फायदा उठाकर सुमन रिमझिम को अपने रूम में ही शिफ्ट करा लेती है ताकि वो दोनों सारा टाइम साथ में रह सके। रिमझिम और सुमन खुशी खुशी साथ में रहने लग जाते हैं और उनके बीच काफी कुछ अच्छा चल रहा होता है। जब सब कुछ अच्छा चल रहा होता है तो तभी एकदम से बिना बताए सुमन के मम्मी और भाई घर में आ जाते हैं। फिर वो दोनों भी रिमझिम को देख लेते हैं और उस टाइम भी दोनों को समझ में नहीं आ रहा होता है कि वो क्या बोले। तो उसी टाइम सुमन अपने मम्मी और भाई को बोल देती है कि वो श्रीदुल की कजन सिस्टर है और खतरा यहीं पर टल जाता है। अब हम देखते हैं कि श्रीदुल कबीर के साथ एक होटल में बैठा होता है और उसे बता रहा होता है कि वो उसके साथ फ्यूचर में किस तरीके से रहना चाहता है, लेकिन कबीर उसकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा होता है। कबीर का श्रीदुल के लिए पूरा का पूरा इंटरेस्ट खत्म हो गया था और अब वो उसके साथ नहीं रहना चाहता था, इसीलिए वो अब श्रीदुल को छोड़कर चला जाता है। इस बात से श्रीदुल को बहुत ज्यादा दुख पहुंचता है क्योंकि जिसके साथ वो भविष्य बिताने की सोच रहा था वही अब उसे छोड़कर चला गया था। सुमन उसके पास आकर उसे इमोशनल सपोर्ट देती है और उसे गले लगाकर एक दोस्त की तरह उसके दुख को कम करने की कोशिश करती है। अब हम देखते हैं कि श्रीदुल सुमन को लेकर अब अपने घर में आ जाता है क्योंकि काफी टाइम से सभी लोग उन्हें देखना चाहते थे। सुमन और श्रीदुल की शादी को पूरा एक साल हो चुका है तो श्रीदुल के घर वाले अब बच्चे की उम्मीद कर रहे होते हैं। फिर सभी लोग बारी बारी सुमन को समझा रहे होते हैं कि अब वक्त आ गया है कि तुम भी माँ बन जाओ और बच्चे को जन्म दो। उधर श्रीदुल के जीजा जी भी श्रीदुल को समझाने लग जाते हैं कि तुम्हें अब तीर निशाने पर मार देना चाहिए, नहीं तो वक्त निकल जाएगा, फिर उस टाइम पर कुछ भी नहीं निकल पाएगा। श्रीदुल इस बात से बचने के लिए अपने जीजा जी को झूठ बोल देता है कि सुमन कभी भी माँ नहीं बन सकती, इसीलिए हमारा बच्चा नहीं हो पाएगा। जीजा इस बात को पूरे घर में फैला देते हैं तो घर की पूरी की पूरी महिला मंडली सुमन को लेकर उसका टेस्ट कराने के लिए उसे हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। सुमन की जब टेस्ट रिपोर्ट आती है तो उसमें सब कुछ नॉर्मल ही निकलता है। तो परिवार वाले फिर सोच में पड़ जाते हैं कि श्रीदुल ने उन्हें झूठ क्यों बोला। फिर पूरी की पूरी फैमिली को शक होने लग जाता है कि दोनों की दोनों कुछ ना कुछ छुपा रहे हैं। फिर सभी लोग मिलकर श्रीदुल की माँ को श्रीदुल और सुमन के साथ भेजने का प्लान बना लेते हैं ताकि वो जासूसी करके असलियत का पता लगा सके। सुमन और श्रीदुल को बिल्कुल भी पता नहीं था कि माँ उनके साथ आ रही है और तब पता चलता है तो उनके पास किसी भी तरीके का कोई प्लान नहीं था कि वो अपनी माँ को अपने साथ आने के लिए रोक सके। लेकिन रिमझिम तो उनके घर में ही रहती थी तो वो जाने से पहले दोनों ही रिमझिम को कॉल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसका कॉल नहीं लग रहा होता और सभी लोग घर पर पहुंच जाते हैं। और फिर रिमझिम माँ के आगे आ ही जाती है और उस टाइम पर बहुत गड़बड़ वाली सिचुएशन बन जाती है। उस सिचुएशन में किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। तो उस सिचुएशन में सुमन कह देती है कि श्रीदुल के जो सीनियर ऑफिसर है ये उनके वाइफ की कजन है और इसी के पास हम अपने घर की चाबी छोड़कर गए थे। रिमझिम अब एक ऐसा कैरेक्टर बन चुकी थी कि कोई भी मुसीबत आने पर उसे किसी न किसी का कजन सिस्टर बना ही देते थे। अब माँ के आ जाने के बाद सुमन और श्रीदुल को अब साथ में ही सोना पड़ता है ताकि माँ को ये शक ना हो कि वो एक दूसरे के साथ नहीं बल्कि किसी और के साथ ही सोते हैं। सभी लोगों ने मिलकर माँ को इसीलिए भेजा था कि वो उन दोनों के बीच में उस आग को भड़का सके जिस आग के जरिए वो बच्चा पैदा कर सके। तो फिर माँ अपने उसी काम में लग जाती है जो वो वहाँ से सोचकर आई होती है। टीवी पर कोई भी रोमांटिक सीन आ जाता था तो माँ उसे चलने देती थी ताकि उसे देखकर सुमन के अंदर कुछ करने की इच्छाएं जागे। इसीलिए माँ वो हर कोशिश कर रही थी जिससे कि बच्चा होने का प्रोसेस आगे बढ़ सके। सुमन अब माँ की हरकतों से बहुत परेशान हो चुकी थी क्योंकि वो उसे हर वक्त बच्चा करने की सलाह देती रहती थी और इसी बात का वो सारा का सारा गुस्सा श्रदुल पर उतार रही होती है। श्रदुल उससे कहता है कि शायद हमें बच्चा करने की प्रक्रिया को कर ही लेना चाहिए। सुमन भी इस बात से थोड़ा थोड़ा एग्री करती है और वो दोनों इस बात को जाकर रिमझिम को बताते हैं। फिर रिमझिम ये बातें सुनकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि कोई भी ये नहीं चाहेगा कि उसका पार्टनर किसी और के साथ संभोग करे। तो फिर ये प्लान यहीं पर खत्म हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि श्रदुल अपनी ड्यूटी कर रहा होता है जहाँ पर दो लड़कों की शादी हो रही होती है। तो वहाँ पर कई लोग उस शादी को रोकने के लिए खड़े होते हैं क्योंकि कानून ने तो उन्हें शादी करने की अनुमति दे दी थी, लेकिन समाज उन्हें इस तरीके की शादी करने के लिए अनुमति अभी तक नहीं दे पा रहा था। इसीलिए वहाँ पर लोग इस शादी को रुकवाने के लिए वहाँ पर खड़े हुए थे। उसी शादी में श्रदुल को एक लड़का दिखता है जिसका नाम नारायण होता है और उसे देखते ही वो उसे देखता ही रह जाता है, जैसे कि श्रदुल को वो एक ही नजर में पसंद आ गया हो। श्रदुल और नारायण की अब धीरे धीरे मुलाकातें होने लग जाती हैं और उनके बीच अब प्यार के फूल खिलना शुरू हो जाते हैं। जिस तरह श्रदुल ने अपने जीजा को बताया था कि बच्चा ना होने की वजह सुमन है, वैसे ही सुमन भी श्रदुल की माँ को ये बता देती है कि मेरे अंदर नहीं बल्कि श्रदुल के अंदर कमी है जिस वजह से बच्चा नहीं हो पा रहा है। फिर श्रदुल सुमन के ऊपर गुस्सा करने लग जाता है कि उसने ऐसा माँ को क्यों कहा। सुमन उससे कहती है कि अब यही सही रास्ता है इस चीज से बचने के लिए, क्योंकि तुम्हारा जो अब टेस्ट होगा वो रिमझिम के हॉस्पिटल में होगा और रिमझिम गलत रिपोर्ट बना के दे देगी, जिससे कि ये साबित हो जाएगा कि तुम्हारी वजह से बच्चा नहीं हो पा रहा। सब कुछ प्लान के हिसाब से ही होता है और रिपोर्ट आने पर यह साबित भी हो जाता है कि श्रदुल में ही खोट है जिसकी वजह से बच्चा नहीं हो पा रहा है। श्रदुल ने एक बार ऐसे ही अपने घर में कह दिया था कि अगर बच्चा नहीं हो रहा तो हम गोद ले लेंगे, लेकिन उस वक्त किसी ने भी ये बात नहीं मानी थी। लेकिन जब टेस्ट का रिजल्ट आने के बाद सब घर वालों को ये पता चला कि श्रदुल में ही खोट है तो सारे घर वाले बच्चा गोद लेने के लिए मान जाते हैं। श्रदुल यही बात जाकर सुमन को बताता है तो सुमन गुस्सा होने की वजह बहुत ज्यादा खुश हो जाती है क्योंकि उसे हमेशा से ही एक बच्चा चाहिए था, लेकिन जो उसकी पसंद थी उस हिसाब से उसे कभी बच्चा हो ही नहीं सकता था। लेकिन अब ये बात जानने के बाद वो बहुत ज्यादा खुश थी क्योंकि अब वो बच्चा गोद आसानी से ले सकती थी। फिर दोनों लोग चाइल्ड अडॉप्शन सेंटर में जाते हैं और वहां पर चाइल्ड अडॉप्ट करने के लिए एप्लीकेशन डाल देते हैं। इस बात से रिमझिम भी बहुत ज्यादा खुश होती है क्योंकि सुमन की तो असली पार्टनर वही थी, एक तरह से बच्चे के ऊपर उसका भी पूरा हक था। फिर हम देखते हैं कि श्रदुल अपनी माँ को रेलवे स्टेशन लेके जाता है ताकि वो ट्रेन में बिठा सके, लेकिन वहाँ पहुंचने के बाद उसे पता चलता है कि ट्रेन वहां से ऑलरेडी निकल चुकी है। श्रदुल माँ को भेजना चाहता था लेकिन ट्रेन निकल जाने की वजह से श्रदुल माँ को वापसी घर लेके आ जाता है, लेकिन तभी यहाँ पर सब कुछ गड़बड़ हो जाती है। श्रदुल सुमन को तो बताना भूल ही गया था कि ट्रेन मिस हो गई है, तो माँ घर आने के बाद सुमन को रिमझिम के साथ गुलू गुलू करते हुए देख लेती है। अब यहाँ पर सुमन का सारा राज खुल जाता है और सुमन की सारी हंसी खुशी गायब हो जाती है। फिर सुमन के पिताजी सुमन को घर वापस ले आते हैं और वहाँ का माहौल फिर कुछ अलग ही नजर आ रहा होता है। सुमन की पसंद का पता चलने के बाद सुमन की माँ को ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने कोई पाप कर दिया हो और उसका भाई भी काफी बदतमीजी से बात करता है। दुनिया चाहे कुछ भी कहे उस बात से सुमन को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन अब तो उसके पिता ने भी उससे मुंह मोड़ लिया था। जो पिता उसे हर मुसीबत में उसका सपोर्ट किया करते थे वही पिता अब उसका साथ नहीं दे रहे थे।
जिस बात से सुमन बहुत ज्यादा टूट जाती है। उधर शर्दुल का पूरा का पूरा परिवार सुमन को कोस रहा होता है और उसके खिलाफ उल्टी सीधी बातें बना रहा होता है। कोई कहता है कि उसे कोई बीमारी है और कोई कहता है कि मुझे उसके बारे में सोचते ही घिन आ रही है। सबकी बातें सुनते हुए शर्दुल को गुस्सा आ जाता है और वो अपनी चुप्पी तोड़ते हुए कहता है कि ये सब कोई बीमारी नहीं है, ये सब कुछ नेचुरल है, ये फीलिंग अंदर से आती है और ऊपर वाले ने बनाया ही ऐसा है तो हम क्या करें। और कहता है कि सुमन बहुत अच्छी लड़की है और मुझे उसके बारे में सब कुछ पहले से ही पता था। फिर शर्दुल सबके सामने अपनी सच्चाई भी बता देता है कि मेरी पसंद भी अलग ही है और मुझे लड़की नहीं लड़के पसंद है। तो फिर आप सबको अगर सुमन से घिन आती है तो मुझसे भी घिन आनी चाहिए। ये बातें सुनने के बाद वहाँ का माहौल पूरा का पूरा सन्नाटे से भर जाता है और कोई कुछ कह ही नहीं पाता है। ऐसा लग रहा होता है कि जैसे सबके सबको सांप सूंघ गया हो और सबको कोई ना कोई तरीके का बहुत बड़ा झटका लग गया हो। शर्दुल रोते रोते छत पर जाता है और फोन करके सुमन को सब कुछ बता देता है कि मैंने अपने पूरे परिवार को अपनी सच्चाई बता दी है। शर्दुल की ये बात सुनकर सुमन भी रो पड़ती है क्योंकि शर्दुल ने जो काम किया था वो कोई आसानी से करने वाला काम नहीं था, क्योंकि ये सच जानने के बाद बहुत से परिवार अपने ही बच्चे को एक्सेप्ट करने से भी मना कर देते हैं। थोड़ी देर बाद शर्दुल की माँ उसके पास आती है और उसे गले से लगा लेती है। चाहे पूरे परिवार ने शर्दुल की इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया हो, लेकिन माँ ने एक बेटे को एक्सेप्ट कर लिया था और वो जैसा है उसे वैसा ही अपना लेती है। फिर कहानी यहाँ से एक साल आगे शिफ्ट होती है जहाँ पर हम देखते हैं कि शर्दुल अपनी ड्यूटी कर रहा होता है। हम देखते हैं कि वहाँ से एल जी बी टी क्यू की एक बहुत बड़ी रैली निकल रही होती है। उस रैली में वो सभी लोग मौजूद होते हैं जिनकी पसंद वैसी ही थी जैसे कि सुमन और शर्दुल की थी। उस रैली से सभी लोग ये मैसेज देना चाहते थे कि प्यार तो प्यार ही होता है, चाहे वो किसी से भी हो या फिर किसी भी तरीके के जेंडर से हो। प्यार एक फीलिंग है जो कि किसी के साथ भी आ सकती है, जो कि बहुत नेचुरल होती है। उस रैली में सुमन, रिमझिम और गुरु नारायण तीनों ही मौजूद होते हैं जो कि अपनी पसंद को एक्सेप्ट करके उसी तरीके से अपनी जिंदगी जीने का आनंद मना रहे होते हैं। गुरु नारायण जब शर्दुल को देखता है तो उसे अपने साथ शामिल होने के लिए बुलाने लग जाता है। शर्दुल ने कभी भी खुलकर अपनी पसंद को एक्सेप्ट नहीं किया था, लेकिन इतने सारे लोगों को देखने के बाद उसके अंदर भी एक अलग तरीके का जोश आ जाता है। फिर वो उसी कम्युनिटी का मास्क लगाकर दुनिया वालों के सामने अपनी सच्चाई को एक्सेप्ट कर ही लेता है। सुमन बच्चा तो चाहती थी, लेकिन वो रिमझिम के साथ रहकर बच्चे को अडॉप्ट नहीं कर सकती थी क्योंकि ऐसा करना हमारे देश के कानून में नहीं है। शर्दुल और सुमन पूरे परिवार को एक साथ बुलाते हैं और उनके सामने कहते हैं कि हम पति पत्नी बनकर ही रहेंगे क्योंकि तभी बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं। शर्दुल कहता है कि हमारे देश का कानून ही ऐसा है कि सिर्फ नॉर्मल कपल ही बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं, तो फिर हम किस किस को समझाते रहेंगे कि हम भी नॉर्मल ही हैं, इसीलिए बच्चे को अडॉप्ट करने के लिए हमें इस शादी को बनाए ही रखना होगा। फिर कहानी यहाँ से एक साल आगे शिफ्ट होती है जहाँ हम देखते हैं कि दोनों ने ही मिलकर एक बच्चे को अडॉप्ट कर लिया होता है और वहाँ पर पूरा का पूरा परिवार हंसी खुशी मौजूद होता है। वहाँ पर मौजूद सभी लोगों ने सुमन और शर्दुल की पसंद को एक्सेप्ट कर लिया था।
और ये समझ लिया था कि जो उनका प्यार है वो भी नॉर्मल ही है और जो प्यार है वो एक तरीके की फीलिंग है जो कि अंदर से आती है और किसी के लिए भी आ सकती है। गुरु नारायण, शरदुल, सुमन और रिमझिम सभी एक साथ ही बैठे होते हैं और पूरा परिवार उनकी खुशी में शामिल होता है। और इसी स्वीट नोट पे मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। वैसे तो अभी तक ये मूवी किसी भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज नहीं हुई है, लेकिन आगे आने वाले टाइम पर शायद ये movie Zee five O T T platform पर रिलीज हो सकती है। लेकिन अभी आप अगर ये मूवी देखना चाहते हैं तो आप अपने नजदीकी सिनेमाघरों में जाकर ये मूवी देख सकते हैं। मैं आपको कंसिडर करूंगा कि आपको ये मूवी वन टाइम जरूर देखनी चाहिए। और इसी के साथ हमारा badhaai do movie का एक्सप्लेनेशन खत्म होता है। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट करने से ही हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है न्यू वीडियोस बनाने का। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। अभी के लिए अलविदा दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक न्यू मूवी की एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए thank you दोस्तों।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.